हेलो गाइस, मैं हूं सर्वेश और आज हमारे पास स्मार्ट ro controller किट है, जो कि इसमें बहुत सारे तार निकले हुए होते हैं। इनको देख के आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि इसमें कौन सा कनेक्शन कहाँ पे करना है। ये सारा कनेक्शन मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, कौन सा कनेक्शन किसमें करना है, कौन सा पंप में, कौन सा एसवी में, कौन सा लो प्रेशर स्विच में, कौन सा ये एस का तार इसमें कहाँ जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो इसको बिल्कुल मत कीजिएगा, वीडियो लास्ट तक देखिएगा, वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा होने वाला नहीं है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, इसमें दो, चार, छः, आठ, ये दस पूरे वायर निकले हुए हैं, जिसमें से यहाँ पे कनेक्शन दिया हो इसका सहारा आप पढ़ सकते हैं। आपको मैं बारीकी पास से दिखा देता हूँ कौन सा कनेक्शन किसमें जाएगा। तो ये देख सकते हैं दो एस के तार निकले हुए हैं। सबसे पहले मैं एस कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ देखिए, इसमें ऐसे रखना है आपको और सबसे इधर से स्टार्ट करना है। ये जो दो तार हैं रेड और ब्लैक, ये आपके एस के हैं। रेड और ब्लैक में एस में रेड का रेड में डाल देता हूँ। ये एस हमारा कनेक्ट हो गया है। उसके बाद ये दो तार निकले हुए हैं ग्रे और ब्लैक, और ये दो तार आपके एसवी और मोटर और आपका जो यूवी लैंप है उसमें जाते हैं। तो मैं ग्रे वाला रेड में जोड़ देता हूँ। यही दो तार में एसवी लगेगा। ये वो वाला एसवी है जो मोटर मोटर के साथ कनेक्ट होता है। उसके बाद ये यूवी लैंप अगर लगाना चाहते हैं उसको भी यहीं पे कनेक्ट कर देना है। रेड का रेड में, ब्लैक का ब्लैक में। ये कनेक्ट हो गया है हमारा। उसके बाद ये ऑटो कट आता है। उसके बाद यहीं से देखिए, ये ग्रे वायर निकला हुआ है। ये ब्लैक और ग्रे मैंने निकाल दिया है, लगा दिया है, और ये एक ग्रे वायर निकला हुआ है। ये दोनों ग्रे वायर हैं, ये दोनों आपके ऑटो फ्लैश वाली एसवी के लिए हैं। एक और एसवी लेना है आपको जो ऑटो फ्लैश में लगाना है। ये सपोज दैट मेरे पास एक और एसवी है, इसको ऑटो फ्लैश में लगा देना है। तो ये ग्रे वायर जो दोनों हैं, ये दोनों ऑटो फ्लैश एसवी में जाएंगे।
तो ये हमारी ऑटो प्लस एस भी कनेक्ट हो गई है। उसके बाद ये दो ब्लू वायर निकले हुए हैं जो कि लो प्रेशर स्विच में जाएंगे एलपीएस में। तो मेरे पास एलपीएस अभी नहीं है तो इनको आपस में मैं शॉर्ट कर देता हूँ। अगर आपके पास एलपीएस है तो इनमें एलपीएस लगा दीजिए, इनका कोई प्लस माइनस नहीं होता है। और फ्लशिंग जो एसवी होती है, एसवी में भी कोई प्लस माइनस नहीं होता है, इसलिए एक ही सेम तार दिए गए हैं। जिसमें प्लस माइनस नहीं चलता है उसके एक ही कलर दिए गए हैं दोनों तार के। जैसे इस पर एलपीएस में होगा कोई प्लस माइनस नहीं होता, एक बार होता है। आपका ऑटो कट का हो गया, कोई प्लस माइनस नहीं होता है। ये एलपीएस का मैंने शॉर्ट कर दिया है। उसके बाद जो वाइट वाले वायर हैं दो, ये आपके ऑटो कट के हैं, इनको ऑटो कट में सिंपली कनेक्ट कर देना है। कोई प्लस माइनस नहीं होता, किसमें कोई भी कनेक्ट कर देते हैं। तो ये सारे तार हमारे कनेक्ट हो गए हैं। आपको मैं थोड़ा अलग अलग करके दिखा देता हूँ। ये हमारा S M P S connect हुआ है और ये हमारा auto flushing S V का कनेक्ट हुआ है और ये हमारा ऑटो कट का कनेक्ट हुआ है और ये हमारा एल पी एस का कनेक्ट हुआ है। और ये जो तार हैं इसमें आपका मोटर वाला एस वी है और आपका यू वी है और आपका मोटर है। ये तीन चीज़ें इस वायर में कनेक्ट हुई हैं। अब मैं इसको चला के दिखाता हूँ चलता है कि नहीं चलता है। ये देखिए चालू हो गया आपका। अभी ये नहीं चल रहा है क्योंकि आपका एसवी जो है अभी ऑटो फ्लश करेगा। ये ये देखिए मशीन हमारा चालू कंडीशन में हो गया है, फ्लशिंग कर रहा है। अभी देख लीजिए, ये अभी देख लीजिए यहाँ पे फ्लशिंग लिखा हुआ है, मतलब आपका फ्लशिंग कर रहा है। आठ सेकंड देखो, सात सेकंड, छः सेकंड, अभी आठ सेकंड का इसमें सेट हुआ है फ्लशिंग, तो आठ सेकंड का फ्लशिंग करेगा, उसके बाद मशीन चलेगी। फ्लशिंग ख़त्म हो गया है, अब मशीन प्यूरीफाइंग करने लगा है। यहाँ पे देख लीजिए ये प्यूरीफाइंग का इंडिकेटर आ रहा है, तो प्यूरीफाइंग कर रहा है। जब फ्लशिंग करता है तो फ्लशिंग का आता है, यहाँ पे फ्लशिंग का लिखा है, ये प्यूरीफाइंग कर लिखा हुआ है। तो मशीन ऐसे हमारी चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। और filter life इसमें कितना होता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई देती हैं। एक और मेरे पास डिस्प्ले है जिसमें आपको TDS भी दिखाई देता है, हालांकि इसमें TDS controller जैसा कुछ नहीं है, TDS नहीं दिखाई देता है। एक और मेरे पास स्मार्ट controller है जिसमें आपको TDS भी आपको लाइव दिखाई देगा, कितना आपका घर RO का TDS है। अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो मैं उसका भी वीडियो ज़रूर बना के डाल दूंगा। बाकी और अगर आपको ये चीज़ होलसेल में चाहिए होगा तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो मैं इसको बंद कर देता हूँ, ये मैंने बंद कर दिया है। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। आप लोग यार लाइक नहीं करते हो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना प्लीज़, आपके छोटे भाई का चैनल है तो सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपको ये चाहिए होगा तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरे पास बहुत सारे ये रखे हुए होते हैं, ये ऐसे देख लीजिए, तो ये सारी हैं। ये मेरे पास देख लीजिए, ये TDS भी आपका लाइव दिखाता है, ये वाला है, ये नॉर्मल वाला था, इसमें TDS भी आपको लाइव दिखाई देता है। मैं दिखा देता हूँ आपको कैसा है। अगर आप कमेंट करके बताते हैं तो मैं इसका भी वीडियो ज़रूर डालूँगा। तो जिसमें TDS दिखाता है वो इस प्रकार का होता है। इसमें ये सिंपली TDS के लिए होता है, इसको डाल देंगे TDS वाले वाटर में तो TDS भी दिखाएगा आपका लाइव कितना TDS चल रहा है। अगर आप कमेंट करके बताते हैं तो मैं इसका भी वीडियो डाल दूंगा। और अगर आपको होलसेल में चाहिए होगा कोई भी स्पेयर पार्ट्स तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। और बाकी आपको अगर रिटेल में एक पीस चाहिए अपने RO में लगाना है तो भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप पे आप करिएगा ज़्यादा अच्छा रहेगा ताकि हम आपको रिप्लाई दे सकें। और कॉल करते हैं तो हो सकता है मेरा बिजी जा रहा हो फ़ोन या मैं कॉल ना उठा पाऊँ, तो ऐसा होता है, एक नॉर्मल सी बात है। बाकी अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।